Hello friend, welcome to your own channel Daily Stock. तो दोस्तों, इस वीडियो के अंदर हम गॉडफ्रे फिलिप्स के डिटेल्ड एनालिसिस के बारे में बात करेंगे और जानेंगे कि आपको गॉडफ्रे फिलिप्स के अंदर इन्वेस्ट करना चाहिए या नहीं। चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले हम ये जानेंगे कि ये कंपनी क्या काम करती है। तो देखिए, ये एक एफएमसीजी कंपनी है जो कि सिगरेट बनाने का ये कंपनी काम करती है। अगर हम कंपनी के ब्रांड की अगर हम बात करेंगे तो फोर स्क्वायर और जो वाइट, ये रेड एंड वाइट, ये जो ब्रांड है ये कंपनी की ब्रांड नेम है। और उसके अलावा अगर हम देखेंगे कैवेंडर, तो यहाँ पे तीन ब्रांड नेम्स हमें कंपनी के नजर आते हैं। एक फोर स्क्वायर है, एक रेड एंड वाइट है और एक कैवेंडर्स है। उसके अलावा अगर हम देखेंगे तो मालबोरो ये जो ब्रांड है, तो इसको अगर इंडिया में जो डिस्ट्रीब्यूट करने के जो एक्सक्लूसिव जो राइट्स हैं वो भी इस कंपनी के पास हमें नजर आते हैं। और इनका एग्रीमेंट है फिलिप मॉरिस इंटरनेशनल के साथ कि वो यहाँ पे इंडिया के अंदर इसे डिस्ट्रीब्यूट कर सकते हैं। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो एक one of the largest cigarette company हमें नजर आती है। तो देखिए, भले ही कहना तो नहीं चाहिए, लेकिन अगर हम देखेंगे तो इंडिया में बहुत ज़्यादा ऐसे लोग हैं जो कि सिगरेट पीना पसंद करते हैं। तो ऐसा नहीं है कि यहाँ पे सिगरेट कंपनी का मार्केट नहीं है। और देखेंगे तो ये कंपनी का जो ट्रैक रिकॉर्ड है वो काफ़ी अच्छा है। अगर हम आईटीसी की भी अगर हम बात करेंगे तो मोर देन वहाँ पर अगर देखा जाए तो कंसिस्टेंटली उनके रेवेन्यू के नंबर्स बढ़े और खास करके सिगरेट के रेवेन्यू हर साल उनके बढ़ रहे हैं। उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए कि धीरे धीरे जो सिगरेट का यूज है वो हमारी इकोनॉमी में काफ़ी ज़्यादा हो रहा है और ये देखा जाए तो थोड़ी प्रॉब्लम्स रहती है, लेकिन उस पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो जिस तरीके से लोगों का ये एडिक्शन हो जाता है तो वहाँ पे और ज़्यादा यूज हो जाता है। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से मेरे ख्याल से यहाँ पे हमने चीज़ें देखनी चाहिए। हाँ, बाय the way एक डिस्क्लोजर दे देता हूँ मैं कि मैं यहाँ पे सिगरेट का यूज़ नहीं करता हूँ, क्योंकि या मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स हैं जो यूज इसे पीते हैं, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से उनकी आदतें मुझे पता है, तो इसीलिए मैं उस पॉइंट ऑफ व्यू से बता रहा हूँ। देखिए, लगभग 6700 करोड़ का इस कंपनी का मार्केट कैप है। तो एक देखा जाए तो स्मॉल कैप कंपनी है। अगर स्टॉक के पी रेशियो की बात करेंगे लगभग 15 का पी रेशियो है और इंडस्ट्री का पी हमें 18 का नजर आता है। तो उसके कंपैरिजन में वैल्यूएशन हमें सही नजर आता है। लेकिन अगर हम आरओसी और आरओई के नंबर्स की बात करेंगे तो आरओसी का नंबर 15% का और आरओई का नंबर हमें 12% का नजर आता है। तो देखिए, अधिकतर देखा जाए तो ये जो कंपनीज होती है इनके मार्जिन थोड़े ज़्यादा होने चाहिए, लेकिन आजकल आपने देखा होगा कि जो टैक्सेशन वगैरह के इश्यूज रहते हैं तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से इनके थोड़े मार्जिन कम हो जाते हैं, तो एक वो बहुत बड़ा मेजर रीजन हमें नजर आता है। बाकी डेट की बात करेंगे तो 405 करोड़ का डेट है, तो ये कोई बड़ी बात नहीं है क्योंकि मोर देन 2000 करोड़ का रेवेन्यू ये कंपनी एक साल में जनरेट करती है। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से 405 करोड़ का जो डेट है उसमें हमें कोई प्रॉब्लम नजर नहीं आती है।
अभी 2.69 के प्राइस टू बुक वैल्यू पे ये स्टॉक अभी ट्रेड हो रहा है, तो वो भी देखा जाए तो काफ़ी अच्छा है। अगर डिविडेंड यील्ड की बात करेंगे क्लोज टू टू परसेंटेज की यहाँ पे डिविडेंड यील्ड है, लगभग 1.86% का हमें यहाँ पे डिविडेंड नजर आता है, यानी कि अराउंड 20 से 22 रुपए का पर शेयर का डिविडेंड ये कंपनी हर साल देती है। और जैसे जैसे इनकी अर्निंग बढ़ेगी तो वहाँ पे लगभग 30 से 35 रुपए का डिविडेंड हमें आने वाले पाँच साल में पर ईयर का देखने को मिल सकता है। तो देखा जाए तो वैल्यूएशन के पैरामीटर्स तो यहाँ पे ठीक ठाक है, तो इतने बुरे पैरामीटर्स हमें यहाँ पे नजर नहीं आते हैं। लेकिन अगर हम फाइनेंशियल ट्रेंड की अगर हम बात करेंगे तो देखिए 1920 में काफ़ी फिनोमिनल ग्रोथ हमें कंपनी में देखने को मिली है। ये देखिए यहाँ पे 100 करोड़ से नेट प्रॉफिट का नंबर बढ़ा था और उसके बाद में 260 करोड़ से लगभग 380 करोड़ पे नेट प्रॉफिट का नंबर गया था, यानी कि दो साल लगातार कंपनी के जो नेट प्रॉफिट के नंबर हैं वो 100 करोड़ से बड़े हैं। तो देखिए पिछले साल जो यहाँ पे प्रॉब्लम्स हुए हैं, देखिए एक छोटी कंपनी अगर हम आईटीसी के कंपैरिजन में बात करेंगे तो पूरे लॉकडाउन वगैरह में थोड़े डिस्ट्रीब्यूशन पॉइंट ऑफ व्यू से वहाँ पे प्रॉब्लम्स हुई थी, लेकिन फिर भी नेट प्रॉफिट के नंबर्स में हमें कोई फॉल देखने को नहीं मिला था, भले रेवेन्यू इतना गिरा था। अराउंड अगर आप देखोगे तो अराउंड पंद्रह परसेंटेज से रेवेन्यू के नंबर्स कंपनी के गिरे थे, फिर भी प्रॉफिटेबिलिटी वहाँ पे कंपनी की कांस्टेंट थी, तो ये काफ़ी अच्छी बात हमें यहाँ पे नजर आती है। तो कंपनी के जो फाइनेंशियल ट्रेंड की अगर हम बात करेंगे पिछले चार साल के, तो वो काफ़ी अच्छा हमें यहाँ पे नजर आता है। तो देखिए यहाँ पर अगर हम देखेंगे तो पहले लगभग 700 करोड़ से ज़्यादा के रेवेन्यू के नंबर से कंपनी रिपोर्ट करती थी, लेकिन कोविड के बाद से थोड़ी प्रॉब्लम्स आने लगी थी। लेकिन अगर हम देखेंगे तो पिछले क्वार्टर में फिर से कंपनी ने 700 करोड़ का रेवेन्यू जनरेट कर लिया है। अगर प्रॉफिटेबिलिटी की अगर हम बात करेंगे तो पिछले तीन क्वार्टर यानी कि अप्रैल से लेकर दिसंबर तक की अगर हम बात करेंगे तो अभी तक कंपनी ने जो नेट प्रॉफिट अभी तक जनरेट किया है तो वो नंबर आता है 218 करोड़ पे, सॉरी 318 करोड़ पे। तो देखिए 318 करोड़ का नेट प्रॉफिट कंपनी ने तीन क्वार्टर्स में कमा लिया है, यानी कि 106 करोड़ का net profit company on an average her quarter में कमा रही है। तो 106 करोड़ का नेट प्रॉफिट अगर अगले क्वार्टर में भी कंपनी का होता है तो 424 करोड़ का टोटल प्रॉफिट कंपनी का हो जाएगा। और पिछले साल ये नंबर 380 करोड़ पे था, यानी कि मोर देन 10 टू 12 परसेंट की ग्रोथ हमें ईयर ऑन ईयर बेसिस पे यहाँ पे कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी में देखने को मिल रही है। और जो प्रॉफिट कंपनी ने पिछले क्वार्टर में रिपोर्ट किया था, अगर वो नंबर यहाँ पे कंपनी रिपोर्ट करती है तो 15 से 16 परसेंट की ग्रोथ भी हमें कंपनी के नेट प्रॉफिट के नंबर्स में देखने को मिल सकती है। अब अगर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर हम बात करेंगे तो देखिए यहाँ पर सितंबर 2020 में कंपनी के प्रमोटर्स ने अपनी होल्डिंग को बढ़ाया था और उसके बाद में दिसंबर 2020 में भी उनकी होल्डिंग बढ़ी थी, मार्च 2021 में भी उन्होंने अपनी होल्डिंग को बढ़ाया था और जून 2021 में। तो देखिए लगातार चार क्वार्टर में थोड़ी थोड़ी करके उन्होंने अपनी होल्डिंग को बढ़ाया है और उसके बाद हमें हमें यहाँ पे जो होल्डिंग है वो कांस्टेंट नजर आती है। लेकिन अगर हम देखेंगे तो पिछले कुछ टाइम से जो हमारे फॉरेन इन्वेस्टर्स थे तो उन्होंने यहाँ पे थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग किया है और उसके अलावा अगर हम देखेंगे तो जो हमारे डी I S यानी कि जो हमारे mutual fund life insurance companies हैं, तो उनकी तरफ से भी हमें यहाँ पे थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली है। हाँ, बाकी एट the and अगर हम देखेंगे तो रिटेल इन्वेस्टर्स की ज़्यादा होल्डिंग नहीं है, लगभग पंद्रह परसेंट की होल्डिंग हमें रिटेल इन्वेस्टर्स की नज़र आती है। लेकिन ये धीरे धीरे करके अगर देखा जाए तो थोड़ी सी होल्डिंग यहाँ पे बढ़ी है पिछले कुछ क्वार्टर्स से, लेकिन इतनी ज़्यादा नहीं बढ़ी है तो ये ज़्यादा मैटर नहीं करेगा। तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से अगर ओवरऑल शेयर होल्डिंग पैटर्न की अगर हम बात करेंगे तो शेयर होल्डिंग पैटर्न हमें कंपनी का अच्छा नजर आता है। अब अगर हम यहाँ पे कंपनी के पीयर कंपैरिजन की अगर हम बात करेंगे तो देखिए आईटीसी की अगर हम पर्टिकुलरली बात करेंगे तो उनका एफएमसीजी बिजनेस भी है, उनका नोटबुक का बिजनेस भी है, उसके अलावा एग्रीकल्चर बिजनेस भी है उनका, और उसके अलावा अगर हम देखेंगे तो उनका होटल बिजनेस भी है। तो उससे वैल्यू करना थोड़ा मुश्किल रहेगा। लेकिन जो V S T industries, golden tobacco, ninety C in sorry N T C industries, ये जो कंपनीज हैं उनके कंपैरिजन में अगर हम देखेंगे तो ये कंपनी काफ़ी सस्ते वैल्यूएशन पे ट्रेड कर रही है। और मेन बात ये कि इसका जो डिविडेंड यील्ड है वो वी एस टी इंडस्ट्रीज से हमें कम नज़र आता है, तो देखा जाए तो ऑलमोस्ट सेम वैल्यूएशन पे ये कंपनीज अभी ट्रेड हो रही है। तो देखिए मेन रीजन अगर आप देखोगे तो गोल्डन टोबैको ये जो कंपनी और एनटीसी इंडस्ट्रीज ये जो कंपनी है तो इनके मार्केट कैप काफ़ी कम है, तो वहाँ पे वैल्यूएशन पैरामीटर ज़्यादा मैटर नहीं करेंगे, क्योंकि जो फ्री फ्लोटिंग ऑफ शेयर्स है मार्केट में वो काफ़ी कम रहेगा, तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से वहाँ पे थोड़े वैल्यूएशन चेंज हो सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे 1292 पे ये स्टॉक अभी ट्रेड हो रहा है। पिछले पाँच साल में नी के बराबर रिटर्न इस स्टॉक ने दिए। देखिए सिर्फ 16% के रिटर्न दिए, यानी कि ऑन एन एवरेज दो से तीन परसेंटेज से यहाँ पे पैसा कंपाउंड हुआ है। उसके अलावा अगर आप तीन परसेंट अगर हम ऑन एन एवरेज मान के चलते हैं और दो परसेंट का डिविडेंड यील्ड भी अगर हम मान के चलते हैं तो पाँच परसेंट के return on an average year के इसने दिए हैं। तो यानी कि जितना एफडी रिटर्न देता है उतने भी स्टॉक ने नहीं दिए। तो ये एक इंडिकेशन है कि मार्केट जो सिगरेट वाली जो कंपनीज होती है उनके ऊपर इतना इंटरेस्टेड नहीं है। खास करके हमारे जो इंडियन मार्केट थे वो अभी तक इतने मैच्योर नहीं हुए कि इन कंपनीज के ऊपर यहाँ पे इन्वेस्ट करें। तो देखिए from business point of view से अगर आप देखोगे पिछले चार साल का जो बिजनेस इस कंपनी का हुआ है तो वो काफ़ी फिनोमिनल हुआ है, लेकिन वो चीज़ें यहाँ पे प्राइस इन नहीं हुई है। तो क्या ऐसा आने वाले टाइम पे कुछ हो सकता है? तो देखिए मेरे ख्याल से अगर देखा जाए तो ऐसा मुझे नहीं लगता होगा, क्योंकि अभी भी देखा जाए तो अभी भी हमारे जो ई एस जी पैरामीटर्स वगैरह होते हैं तो वहाँ पे ऐसा कहा जाता है कि म्यूचुअल फंड जो और एफ आई ए जिसमें होल्डिंग नहीं ले सकते। हाँ, बाकी अगर हम देखेंगे तो दस से बारह परसेंट की होल्डिंग है उनके पास, ऐसा नहीं है नहीं है, लेकिन फिर भी ये सारी चीज़ें प्रॉब्लम्स वाली है। लेकिन फिर भी अगर ग्रोथ पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखेंगे तो जिस तरीके से आ, अभी आप अगर आप देखोगे एक सच्चाई है, यानी कि अगर आप एक ट्रूथ के ऊपर जाओगे तो वहाँ पर सीधी सी बात है कि अगर कोई सिगरेट का यूज़ करना अगर स्टार्ट कर रहा है और उससे अगर एडिक्शन हो रहा है तो वहाँ पे उसे स्टॉप करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है। और जैसे जैसे मैंने खुद ने देखे कि जो मेरे फ्रेंड अभी स्टार्टिंग में लगभग जब वो 21, 22 के एज के थे तो, तो वो लगभग एक या दो सिगरेट दिन के पीते थे। और अभी अगर आप देखोगे अभी जब वो खुद अर्न करने लग गए तो दिन का पाँच से छः सिगरेट उनका हो जाता है। तो ये एक तरीके का देखा जाए तो जिस तरीके से यानी कि थ्री टाइम्स, तो ऐसे कितने सारे लोगों के अगर इतना एडिक्शन होगा तो वहाँ पे कितनी ज़्यादा डिमांड क्रिएट होगी और कितना ज़्यादा सिगरेट का कंजम्पशन होगा। उस पॉइंट ऑफ व्यू से इनका जो बिजनेस है वो काफ़ी फिनोमिनल रह सकता है। तो मैं ये कह सकता हूँ कि भले ही आपको एक अच्छा कैपिटल एप्रिसिएशन यानी कि आपके शेयर का प्राइस भले ही अच्छे तरीके से ना बढ़े, लेकिन अगर आने वाले टाइम पे बिजनेस काफ़ी अच्छे तरीके से परफॉर्म करेगा तो ये एक अच्छे डिविडेंड आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। तो मैं यानी कि मेरे ख्याल से अभी जो डेढ़ से दो परसेंट का डिविडेंड यील्ड है, तो अगर आने वाले टाइम पे नेट प्रॉफिट के नंबर डबल होंगे तो इसी प्राइस के ऊपर के हिसाब से आपको लगभग चार से पाँच परसेंट का डिविडेंड आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और उसके अलावा अगर मार्केट थोड़ा कैपिटल एप्रिसिएशन भी अगर यहाँ पे देता है तो वो भी आपको यहाँ पे मिल सकता है। तो बाकी एक एग्रेसिव इन्वेस्टर ने तो बिल्कुल इग्नोर करना चाहिए, ऐसे स्टॉक में इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए, मॉडरेट इन्वेस्टर ने भी इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। ये सिर्फ एक कंजर्वेटिव इन्वेस्टर के लिए थोड़ा कैपिटल एप्रिसिएशन चाहिए और थोड़ा डिविडेंड चाहिए, उनके लिए ही ये स्टॉक है। तो दोस्तों मैं होप करता हूँ कि Godfrey Phillips india के डिटेल्ड एनालिसिस के बारे में आपको सब कुछ पता चल गया होगा। अगर आपकी कोई भी क्वेरीज है आप कमेंट कीजिए, मैं जरूर आपके कमेंट पर रिप्लाई करूंगा। ओके दोस्तों, thank you, have a nice day.